Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी मैं करंट फीलिंग्स पर रीडिंग करूँगी। आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या हैं आपको लेकर, ठीक है, करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग जो भी फीलिंग्स हैं, जो भी फील कर रहे हैं वो आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, कैसा फील कर रहे हैं, सारी बातें जानेंगे। और Charms भी देख लेंगे, आज बहुत टाइम से Charms भी नहीं देखे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या हैं आपको लेकर। चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइज, ये रीडिंग जनरल है तो हो सकता है कि सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और timeless है रीडिंग, तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। Six of cups, soulmate card. ये अभी ना आपके साथ बिताया हुआ वक्त याद कर रहे हैं, जो भी मेमोरीज हैं आप दोनों के बीच में जो क्रिएट हुई हैं, ठीक है, उन्हें याद कर रहे हैं इस टाइम बहुत ज़्यादा। फोर ऑफ सोर्ड्स, लगता है आप नो कांटेक्ट सिचुएशन में हो या बहुत ही कम कांटेक्ट है आप दोनों के बीच में। वाओ, लवर्स, देखा, six of cups and lovers, ace of wheels यानी कि एस ऑफ पेंटिकल्स। बहुत अच्छी फीलिंग्स हैं गाइज आपके पर्सन की तो आपके लिए। सारा वक्त याद कर रहे हैं पिछला जो भी आप दोनों के बीच में आपने बिताया है एक साथ या बातें की हैं, ठीक है। बहुत कंफ्यूज्ड भी दिख रहे हैं थोड़े। ओ वाओ, किंग ऑफ कप्स, बहुत ही इमोशनल लेवल पर सोच रहे हैं आपको, आपकी याद में पागल है ये पर्सन इस टाइम तो। ओके, जल्दी ये पर्सन देखो उसकी करंट फीलिंग्स क्या हैं, जल्दी कोई स्टेप लेने वाले हैं इस कनेक्शन के लिए, इनिशिएटिव करने वाले हैं कुछ ना कुछ, क्योंकि आप इसकी ज़िंदगी हो, आप इसके लिए सब कुछ हो, खुशियाँ हो इसकी, ठीक है। और ये कार्ड क्लियर बता रहा है कि आपका लवर्स का कनेक्शन है, आप ट्रू ट्रू कनेक्शन है ये बिल्कुल, आप दोनों एक दूसरे के लिए ऑनेस्ट हो, ठीक है, ट्रस्ट कर सकते हो एक दूसरे पर। और यस गाइज, लवर्स मतलब क्या, भगवान के बनाया हुआ जोड़ी ना, भगवान की बनाई हुई जोड़ी है ये, जिसमें सेपरेशन आया हुआ है। डोंट वरी, काम कर रहे हैं ये, सेपरेशन के लिए ही मैनिफेस्ट कर रहे हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं। थोड़े से कंफ्यूज्ड है बट कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगी। जस्टिस आपके लिए तो मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हैं, जस्टिस चाहिए इसको इस कनेक्शन में, और आपके साथ बिताया हुआ हर एक पल इसको याद आ रहा है। आप इसके लिए एक फरिश्ते से या एक एक मिरेकल से कम नहीं हो, आप इसके लिए एक मिरेकल की तरह हो जिसने इसकी लाइफ चेंज कर दी है, या फिर इसको लाइफ पर, लव पर बिलीव होने लगा है आपसे मिलने के बाद, ठीक है, ऐसा मैं देख पा रही हूँ। इंसाफ चाहते हैं, जस्टिस चाहते हैं, न्याय चाहिए इस पर्सन को इस कनेक्शन में, या जो भी आप दोनों का स्ट्रगल रहा है उसमें, क्योंकि आप दोनों एक दूसरे के लिए ना परफेक्ट हो, अंडरस्टैंडिंग है, कनेक्शन स्ट्रॉन्ग है, ये कनेक्शन एकदम परफेक्ट है इस पर्सन के लिए। ये प्यार में पागल हो चुके हैं आपके, ऐसा दिख रहा है मुझे। पर यह सेपरेशन तो है यहाँ पर, पर इस सेपरेशन को ख़त्म करने के लिए मैनिफेस्टेशन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। डेट करना चाहता है ये पर्सन आपको, जो भी है, लड़का है लड़की है, डेट करना है इसको, आपके साथ टाइम स्पेंड करना है, बिताना है आपके साथ टाइम। हम्म। पर इसको लगता है कि आप अभी आप थोड़े मुश्किल में हो, तभी तो आपके लिए प्रेयर भी करते हैं, ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आप मुश्किल में हो थोड़ा, इस पर्सन को ऐसी फील आती है और आपके लिए मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं। देखा, सेपरेशन है ना, बाउंड्रीज बनाई हुई है इस पर्सन ने इस कनेक्शन में, ख़त्म भी यही करेंगे, डोंट वरी, हो जाएगा, वो टाइम आ जाएगा। थोड़े से परेशान दिख रहे हैं मुझे, अपसेट दिख रहे हैं आपके पर्सन, ये कार्ड बता रहा है कुछ कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है आप दोनों के बीच में, इस वजह से ये बाउंड्रीज बन गई है, या इसको लगता है कि आप इस पर्सन को समझ नहीं पाते, इतना ट्रू कनेक्शन होने के बाद भी आप इसे नहीं समझ पाते, कुछ इस तरह के इश्यूज हैं इस पर्सन के माइंड में आपको लेकर, इसलिए बाउंड्रीज बना दिया। बट स्टिल ना आपका प्यार इस, इसके लिए बहुत है, बिना कुछ कहे भी इसको पता है कि आप इससे बहुत प्यार करते हो, इसी के हो, मतलब बहुत अच्छी फीलिंग है यहाँ पर, नो डाउट। दोनों बहुत क्रिएटिव हो आप, दोनों ही बहुत क्रिएटिव हो, सब कुछ अच्छा आ रहा है। लेकिन हाँ, यहाँ पे डिवाइन फेमिनिन जो है थोड़ा सफ़र कर रही हैं, अपने स्ट्रगल में है अभी, ये चीज़ें दिख रही हैं, और आपके पर्सन मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं इस कनेक्शन को, और आपके लिए भी प्रेयर कर रहे हैं कि आप जल्द से जल्द अपने टारगेट्स अचीव कर लें। ये सोल कनेक्शन है, इस कनेक्शन की वाइब्स ही अलग है बिल्कुल। आप दोनों डिजर्व करते हो एक दूसरे का प्यार, you deserve this love. Let your friends help you. मुझे लगता है इस कनेक्शन को ठीक करने में आपके दोस्तों की मदद लगेगी। टाइम टाइम पे आपके फ्रेंड आएंगे आपके पास मदद देंगे, ठीक है। हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशन चाहते हैं पर्सन आपके साथ राइट नाउ, मिल जाएगा, don't worry, worth waiting for. भाई क्यों ना वेट करें जब ये आपके डिवाइन काउंटर पार्ट हैं। रिकन्सिलिएशन के चांसेस हैं, जल्दी ही कांटेक्ट हो सकता है, आप वेट कर सकते हो क्योंकि ये आपके लवर हैं, ठीक है।
Worth waiting for reconciliation के चांसेस आ रहे हैं। और मुझे लग रहा है ना ये पर्सन खुद ही इनिशिएटिव लेंगे तो यस हो सकता है यही ऑफर दे दें आपको, भाई चलो रिकन्सिलिएशन करते हैं, लाइफ साथ में बिताते हैं, डेट करना है एक दूसरे को, प्लान करेंगे आपके साथ, हॉलीडे प्लान करेंगे, जब भी बात होगी ना आप दोनों के बीच में, ऐसे घूमेंगे, यहाँ जाएंगे वहाँ जाएंगे, कुछ इस तरह का conversation, heart to heart conversation होगा आपके बीच में, बिकॉज आप डिजर्व करते हो एक दूसरे को, एक दूसरे से प्यार करते हो, दैट इज़ वाई ऐसा होगा, ठीक है। तो जो भी होगा बहुत अच्छा ही होगा गाइस। मुझे अच्छी वाइब्स आ रही हैं आज की रीडिंग से, आज के जो कार्ड्स आए हैं आपके पर्सन की फीलिंग अच्छी है, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा परेशान दिख रहे हैं ये, हो सकता है आप आपसे थोड़ी नाराज़गी है इस वजह से, लेकिन पर प्यार भी उतना ही है, और नाराज़गी दिखाने भी किसके पास जाएंगे, आप ही के पास तो आएंगे। You and me deal with every situation well, ये कह रहे हैं आप दोनों, हम दोनों मिलकर एक हर, हर किसी सिचुएशन को बहुत अच्छे से संभाल सकते हैं। You are honest with me, you respect my decisions. इसको पता है आप ऑनेस्ट हैं, आप इसके डिसीजंस की भी रिस्पेक्ट करते हैं, आप इससे प्यार करते हैं। You are my soulmate, you are my soulmate. देखा, सोल कनेक्शन ही है ये, कहते हैं ये, अब तो मानते हैं इस बात को, भाई सोलमेट है यहाँ पर, इस तरीके से, ठीक है। You always give me a shoulder to cry on. Hmm, okay. You pamper me like your baby. Pamper भी करते हो आप इस पर्सन को। You are funny and you can read my mind. आप इस पर्सन का माइंड रीड कर सकते हो, नो डाउट। अब थोड़े Charms देखेंगे गाइस, Charms क्या बताएंगे। मैसेजेस तो हमने देख लिए, यहाँ से भी कुछ मैसेजेस आ सकते हैं, चलो इन्हीं को देखेंगे, ठीक है। I miss you, लो पहला ही message. I am I busy in my work, I am busy in my work, busy है अपने काम में। I miss our first date, date भी मिस कर रहे हैं आप दोनों की, जो भी डेट हुई होगी फर्स्ट डेट, उसको याद कर रहे हैं। कैन वी टॉक अगेन, देखा दोबारा बात हो सकती है आप दोनों के बीच में, जल्दी हो जाएगी। You are my everything. Hmm, angel heart, angel की protection है इस प्यार पर, इस रिश्ते पर, ठीक है। ओ माय गॉड, दो दो एयरप्लेन, यानी कि लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन है भाई ये। आप में ज़्यादातर लोग यहाँ पर लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन में हो। हम्म, यस, वर्क में बिजी है ये पर्सन, वर्क में बिजी है, नो डाउट के बिजी है, पर ना ये आपसे बहुत सारी बातें छुपाते हैं जो नहीं करना चाहिए। ये चीज़ गलत दिख रही है यहाँ पे, ये बहुत सारी बातें छुपाते हैं, ये चीज़ें नहीं छुपानी चाहिए। एक दो और निकाल लेती हूँ मैं Charms, कम Charms आए हैं बहुत।
ओके, मुझे लगता है सच में ये कनेक्शन ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, क्योंकि साइन रिपीट हो रहे हैं। देखो डबल एंकर आ गए हैं और दो प्लेन भी आए हैं, ठीक है, दोनों प्लेन है ये, तो ये बता रहे हैं कि ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है। बट आगे इस कनेक्शन में अबंडेंस आ रहा है, नो डाउट, ठीक है। यहाँ पे विर्गो और कैप्रिकॉन साइन आया है और आपके पर्सन काफ़ी गोल ओरिएंटेड पर्सन है और काफ़ी प्रैक्टिकल है इस टाइम अपनी लाइफ में, ठीक है, ये चीज़ें आई हैं। पर ये आपसे प्यार करते हैं, आप इसके सब कुछ हैं, बिजी भी दिख रहे हैं वर्क में, सो डोंट वरी, चीज़ें ठीक हो रही हैं आपके कनेक्शन में। अगर ऐसा भी रीडिंग में आता है कि देखो हर दिन ना फीलिंग अलग होती है, आज वो बहुत बिजी हैं, बिल्कुल टाइम नहीं दे पाए, तो बिल्कुल आपको याद, मतलब आपको साइन नंबर्स भी नहीं दिखेंगे। लेकिन अब तीन चार दिन हो गए वे बिजी हैं और डिवाइन काउंटर पार्ट हो, तो ऑब्वियसली कभी तो प्यार निकल कर आएगा ना, तो वही आज की रीडिंग में आया है। ये पर्सन दिल से मिस कर रहे हैं आपको, ठीक है, और जल्दी ही कुछ ना कुछ आपको कॉल मैसेज वगैरह कुछ कर सकते हैं, ठीक है। So guys this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना आप चैनल को, और आप सभी मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।